हालो स्टुदेंस वेल्कião तुछ फ़ाइनफ डीश्कश्टिओ अवाऊफ़ क्लास 12 वाइनटा राजी स्थानी पेंटिंग डिस्क्रेपशन ओफ पेंटिंग जोगन प्लेयर। तो आज की क्लास में हम कवर करेंगे चोगन प्लेयर पेंटिंग को डिस्क्रिप्शन चलिए देख लेते हैं पहले इसके प्रिजम्टिशन पॉइंट देखेंगे and then subject matter, description तो इस तरह से आज में इस पेंटिंग को कवर करेंगे Let's start As you can see this, यह है चोगन प्लेयर पेंटिंग तो इसमें आप देख सकते हैं कि इसमें जो है टू क्वीन्स हैं और वो अपनी फॉर्मेट्स के साथ यहां पर पॉला खेल रही है तो जो एक्साम में इस तरह से question करके आ जाता है को कोई group scene की painting describe कीजी राजिस्थान स्कूल की तो आपको अगर group scene की बात हो रही है तो उसमें चोगन प्लेयर को आपको describe कर देना है क्योंकि यह group scene की painting है and now we will see its presentation point name, जोगन प्लेयर, artist, दाना, medium, tempera, watercolor on paper तो जैसे कि हम mostly सभी paintings में पढ़ते आ रहे हैं जो इसका medium है वो tempera, watercolor on paper period 18th century AD and सभी schools की बात करें तो यह कौन से सभी school की painting है तो जोदपूर जैसे कि हमने कहीं सारे सभी school पढ़े हैं राजिस्थान में जोदपूर, जैपूर, बीकानेर, किशंगर, मेवार तो इस तरह से यह जो painting है इसका सभी school है जोदपूर courtesy the national museum new Delhi and now we will see its subject matter तो देखे subject matter में क्या बताया गया इसके it is a horizontal painting तो जैसे कि मैंने अभी आपको दिखाया था यह painting की जो picture दिखाया थी तो वो एक horizontal painting है the two princes are shown in the painting playing polo with their four mids तो इसमें जो है two princes यहाँ पे दिखाये गई है अपर पार्ट में painting के और वो polo खेल रहे हैं अपनी four mids के साथ तो इस painting में यही describe करना है इसका subject matter यही है कि इसमें two princes है जो कि अपनी four mids के साथ वो polo खेल रहे हैं now we will see subject description तो चलिए अब इसका description देख लेते हैं जोगन प्लियर composition group scene तो देखिए जैसे कि इसमें specially heading से बताया गया है कि यह composition है जिसमें की group scene को दिखाया गया है तो इसका description में आपको क्या दे देना है its horizontal composition सबसे पहले तो यह जो painting है वो horizontal painting है जैसे कि मैंने आपको picture में दिखाया था कि इसको जो है चोडाय में बनाया गया है क्योंकि जो mostly जो सभी paintings होती है कोई vertical होती है कोई horizontal होती है तो यह जो painting है वो horizontal composition है ओके all the six figures of ladies are shown sitting on horse तो इसमें जो six figures है जो कि इसमें two princes है और four उनके mates है तो यह total हो गई six तो इसमें क्या है all the six figures of ladies are shown sitting on horse तो यह जो total figures है six जो यह ladies है वो सारी के सारी जो है horse पे बैठी हुई है जो कि इस painting में दिखाए गई है it is a group scene तो आपको यह बात याद रखनी है कि यह group scene की painting है the face of two princes are facing each other and four mates two on left and two are right इसमें जो है जो princess है उनके जो face है वो एक दूसरे के सामने मतलब एक दूसरे को वो देख रही है आमने सामने वो खड़ी हुई है उनके horse एक दूसरे के तरफ आते हुई इसमें दिखाए दे रहे है और जो इसमें जो इनकी made दिखाए गई है अगर उनकी बात करें तो वो दो princess उनके left की side मतलब उनकी horse जा रहे हैं और दो right की side तो उनके जो horse है जो made है उनकी four maids उनके जो horse है horse जो है opposite direction में जा रहे है center से मतलब जो right वाले है वो अलग direction में जा रहे हैं और जो left वाले हैं वो भी अलग direction में जा रहे हैं तो इस तरह से यहां पर दिखाए गया है also facing each other but their horses are moving in opposite direction in the maid also want to control the ball तो इसमें क्या है जो इनके जो horse है mates के जो four mates है इनके horse opposite direction में जा रहे हैं और इन्होंने जो है जो four mate है वो ball को control करने की कोशिश यहां पर करते हुए दिखाई गई है और जो उनके जो horse है वो center से जो है opposite direction के और वो महा से मतलब तोड़ते हुए दिखाई गई है the bodies of the may के twisted background of face the ball अब देखिए जो four mates है यहां पर इनके twisted ball twisted जो है body दिखाई गई है क्योंकि क्या है इनके जो body है वो तो मतलब जो face है body के according face इन्होंने पीछे के साथ किया हुआ है जो twisted काफी दिखाई गए यहां पर और यह ball को control करने के यहां पर कोशिश कर रही है जो पीछे की और इनका face दिखाया हुआ है और body इनकी सीधी है लेकिन face को इन्होंने पीछे को करके रखा हुआ है head of the maid are covered with dhupattas अब इसमें जो maid की बात करें तो जो यह maids है four इन्होंने अपनी जो है सर पे जो है cover कर रखा है अपने सर को इन्होंने एक दो पट्टे से जो भी यह four made है सबने they are wearing the Rajput dress अगर इनके dress बात करें तो इन्होंने dress जो पहनी हुई है वो Rajput dress इन्होंने यहाँ पहनी हुई है यानि कि Rajasthanu style की dress इन्होंने पहनी हुई है और इस तरह से यह total figure होती है यहाँ पर आपको याद रखनी है कि यह भी question पूछा जा सकता है कि इसमें जो जोगन player में कितनी figures रो की गई है जो ladies figure है तो आपको यह ध्यान रखना है कि यह जोगन player के बात आ रही है तो इसमें कितनी है two princes है आप अपनी four made के साथ है तो total हो गई six इसमें two princes और four made तो आपको यह answer देना है कि इसमें six figures है तो यह वाली बात ध्यान रखने वाली है आपके तो on the ground a bunch of flower and leaves can be seen अगर आप background के बात करें तो यहाँ पे जो है background में कुछ यहाँ पे leaves दिखाए गई है flowers भी यहाँ पे अगर बात करें तो यह जो six figures है यह जो total figures है वो क्या है वो running horse के उपर वो बैठी हुई है और जो two princes के अगर बात करें तो दोनों को वो facing में दिखाया गया है यूँकि दोनों के जो face है आमने सामने यहाँ पे दिखाए गए है और वो जो है और उनकी four minutes के opposite direction में face दिखाए गए है और वो जो सारी figure science में वो follow sticks से वो उपनी ball को control करने की यहाँ पर कोशिश करती हुई दिखाए गई है they want to control the ball तो जैसे कि मैंने अभी बताया कि वो ball को control करना चाहती है उनके हाथ में जो है 6 sticks है यानिके वो 6 figure है तो यहाँ पर sticks दिखाए गई है और वो जो sticks है वो चारो की चारो मतलब 6 की 6 जो है वो ball के around यहाँ पर दिखाए दे रही है क्योंकि वो यहाँ पर ball को control करने की जो एक पोशिश कर रही है और अगर इसके मतलब यहाँ पर background की बात करें जो ball को cover करती हूँ यहाँ पर दिखाए गई है और जो है यहाँ पर बात करें तो लेडिस के face है वो profile face है जैसे कि मैंने बताया राजिस्थानी पेंटी में जो हम पढ़ते आ रहे हैं सभी figures के mostly जो face दिखाए गई है वो इनके profile face दिखाए गई है और अगर बात करें इनके dress की तो अब इनके dress भी और इनके eyes देखें काफे elongated इनके eyes यहाँ पर दिखाए गई है काफे लंबी-लंबी eyes जैसे कि राजिस्थानी पेंटिंग के एक विशेष्था है कि काफे लंबी-लंबी eyes इनके दिखाए गई है और इनके face भी profile face है और इनकी जो बात करें इनकी dress की जैसे कि उनने जो नीची का यह लोंग skirt टाइप यह लेहंगा पैना हुआ है यह जो है इनका bell की shape में लग रहा है जैसे bell होती है बिल्कुल उसी shape में इनका यह dress नीची का यह दिखाया गया है और जो horse है काफी well decorated ornamented यहां पर horse दिखाए गई है और यह सारी की सारी जो आगर आप देख सकते हैं जो queen है queen ने बहुत सुन्दर जो dress पैनी हुई है काफी ornamented उन्होंने जो है अपनी crown लगाए हुए है तो इस तरह से painting total जो है group scene की painting है color police में horse दिखाए गई है और horse जो है opposite direction में यहाँ पर दिखाए गई है two horse right side दिखाए गई है और two left side दिखाए गई है जिन पर जो है यह four mirrors यहाँ पर बैठी हुई है तो चलिए अब एक बार इनके one mask question देख लेते हैं कि इनके one mask question में क्या बताया गया है और जो इनकी जो dress है ड्रेस भी काफी जो है bright color में use की गई है bright color use की गई है rhythmic line में जो है इनके जो face की जो lines है वो rhythmic line में दिखाए गई है और जो पूरी जो painting है यह काफी ब्यूटिफुली तरीके से artist ने इसको compose किया है तो चलिए one mask question और देख लेते हैं इसके तो जैसे कि हम cover करते आ रहे हैं one mask question क्योंकि जो आपके syllabus में जो पूछी जा सकते हैं one mask question वो painting के जो description में से या फिर उसके presentation में से या फिर subject matter में से तो वो कहीं से भी पूछ हो जा सकते हैं इसलिए मैं आपको cover करा दे रहे हूं तो एक बार देख लेते हैं कि इसमें से किस तरीके से question बन सकते हैं तो name of the painting made by dhana तो जो दाना ने जो painting बनाई है उसका नाम क्या है तो आपको answer देना है जोगन प्लेयर्स name of the artist who painted जोगन प्लेयर्स आप देखिए इसी question को यहां पे बिल्कल घुमा फिर आगे उल्टा पूछ लिया गया है तो कौन सा मतलब जो जो जोगन प्लेयर पेंटिंग है वो किस आर्टिस ने पेंट किया तो यहां पे आपका answer होगा दाना देखिए what is the medium of the चोगन प्लेयर पेंटिंग तो मीडियम बहुत सिंपल है जैसे कि हम बढ़ते आ रहें इसमें आपको बस एक बार पढ़ लेना हो और आपको पता चल दाएगा कि टैंपरा वाइट अ कलर रहों पेपर इसका जो है मीडियम है अब इसका पीरड बताएए जब यह पेंटिंग बनाए गई थी तो किस पीरड में यह पेंटिंग बनाए गई थी तो आपको answer देदेना इसमें 18th century AD इसका time period है जब यह पेंटिंग बनाए गई थी Name the SubSchool of the Chogun Player painting तो इसके Sub School की बात करें तो यह सब Nicholas कोनसा है तो Chogun Player ठीके और एक बात करें तो करें इस पेंटिंग में जो है nhiो है Chogun Player में कोन सा गेमम यहां पे खेलते भी दिखाया गया तो इसको फोलो भी बोलते हैं तो इह पोलो खेल रही है जो ये छे फिगर्स हैं, इसमें दो राज कमारी हैं और फोर उनकी मेर्स हैं, ओके तो इस तरह से पेंटिंग का जो है आपको अगर प्रेजेंटेशन पॉइंट यानि के नेम, आर्टिस्ट, मेडियम, पेरियर, स्कूल, कर्टेसी, अगर आपको इस सब अच्छी से लार्न है तो आप one-mass question आपके हाथ में हैं और आप इनका easily answer देत होगे, तो इसी तरह से जो इसका presentation point हो गया, subject matter हो गया, description हो गया और हमने one-mass question भी इसके देख लिए, तो इस तरह से ये पेंटिंग हमारी cover होती है